बया, नई, मेरी बात सुनो, हम सिक्थ लोग हैं, हमारे साथ नाइन्साफि हुई है, बया लोगो म dúले, इन्साफि को नहीं मैंक हुए हो तब क्यों थे नी हुए, तब क्यों से सरकार थी तब क्यों से रोजगार मिलें आपको सबस्राइं अब दो सबस्राइब वो यह भी तालीबान के कज़े में होता पूरा भारत भी जो सेकुलर बड़े नेता, हिंदु नेता बड़ी बड़ी बाते करते हैं अरे इस्लाम मोहन भागवत जी कभी कह देते हैं मुसल्मानों से भी हिंदुत हैं उनको जबाब पहले तो मोहन भागवत जी आप अगर इतने बड़े नेता थे RSS के तो आपको ऐसी घड़िया बात कहनी नहीं चाहिए क्योंकि मुसल्मान से हिंदुत कभी नहीं हो सकता पहली चीज बकरीद पे बकरा काटते हैं हिंसा करते हैं ये सब ने सुना था बात आई कि एद फे गलें मिलते हैं इन्दुों से घलें मिले हैं इननोंने वह इस को पता है लेकिन एद के मौके पर ये प WOW करते हैं ये मस्जिदों में कट्झयों के दूआऐ जो दूआ परमाते है उस समय ये प्लान करते हैं कि कहां पट्थर बाजी करना है को भारत को बद context को लगा था जानकीं का फिन हमांतों से शुरु हुआले उसमें कि बात नहीं सिक्कोетр इतना इंसा किया है इस्थ यहां पॉर इसवे हिंदू लोक गजिनीत बाबर чotanya में एजद विखती थी हमारे यारे सिख लोग इंकी भी भेन बेटियों को बचाते थे ठीक है ना और यह क्या कैते हैं यह हिंदु हैं मैं बता रहा हूं आपको सिक्षा के साथ भी मुझलों उने झुल्म कर रहा है सिक्षो के साथ ना हमारे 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 जो सिख हमारे जो गुरु नानक देव जी ने अवतार लिया था बुराई के खिलाफ लिया था दस गुरुओं ने बुरा और सिखों के साथ भी मुखलों ने लेकिन भारत माता की जय बोलने से रोजगार मिल जाएगा मैं बोलता हूं नहीं मेरी बात सुनो हम सिख लोग है हमारे साथ ना इंसाफ हुई है तुम नहीं हूँ तब कौन दी सरकार थी तब अधिकों के साथ कौन से रोजगार मिले आपको जब गलों मैं टार के जलाये जा रहा था तो क्या हुआ था किसे बोल दिया यार कैसे कैसे सिखो के हमारे घुरू हमारे दर्बार साहिब में हिंदू को या मुसलमान को सपोर्ट नहीं कर रहा तो इनसे बोलो किसी पार्टी को भी सपोर्ट करने की जड़ोत नहीं है यह कॉंग्रेस पार्टी के लग रहे हैं और मैं इनका भाषिषकार करता हूं एक मिनट यह दोस्ते रहें सरकार को रोजगार रोजगार हो रहें इनके लिए अफगारिस्तान से इजस्य दाए थे किसी सरकार के माई करलाल में हमत नहीं थी साब आफगार रहें तो मोदी में जमता हूं और यह खालिस्तानी कहता है अगर मोदी जी ने रोजगार नहीं दिया होता तो यह आप बोलने का अधिकार रही था यह भी तालिबान के तब्जे में होता पूरा भारत भी आज यह तो योगी में और मोदी में दमता हिंदुत्व को बचा के रखा हुआ है भारत को बचा के रखा हुआ है वह एक रभी बार क्योंकि यह इनकी सोची समझी शाचिश होती है और उपा से पॉलिटीशन का सपोर्ट होता है उनको बता तो जुम्मे की नमाज होगी तेड़ वजे की उसके बाद एक्शन लेना जो भी करना है ठीक है आज एक नट मैं यूपी लखना हुसे हूँ मैं मेरे भाई यूपी लखना हुसा दिल्ली में जाता हूँ लाच्पन चलते हूई ट्रेन पर रशाराइ पिलाते देखा आपने भूंबंढारा करते हुए देखा है आपने देखा है हिंदू यहाँ तो नहीं लगता हूँ देखिए मैं बताता हूं इनकेलिए पथ्रबाजी के लोस्त बदाता हूं इनकेले कहां से मिलती है इनसे मत्रबाजी इनकेम उम् грvolatti निवार मैं पताता हूं उसके लीज driven उनकेल Rent गोर सब्सुक पषत नावा पड़ने ज tag-स नवाज बंच परने जाओ तो अवस मंदर जाता है और पता क्या है भीम्राव मेडिकर ने जो लिखा था कि हमारे देश के मुसलिम कभी भी हिंदुस्तान का सपोर्ट नहीं करेंगे मंदर उस उसका पर मंदर पर मंतर पर पहनते हैं हमारे घैक्स कितना गोलटौ पी लगाएबाले बढ़ा होंगे ना तो पर रोजगार चला एक लाके रोजगार मिला इन्हें अपने दुख से दुखी नहीं आई दूसरे के सुक्सा दुखी आप भी जी के रिपोटर हम बोला था कि इन्हों चार दैसों के चार उनके हाथ में हमारा देश आ जो चार लोगों के हाथ में दिया इसे पूछी है जब कातर वाले बढ़के दे तो हमारे साथ तो पैंतर बिजिनसमाइन की हम जा रहे हैं पर देश तरह के घुटनों आ गए फिर कतर कुछ बॉला नहीं बोला उन्हों कहीं हम चले जह हमारे जो भाईया जी के उस पर आयते बोलने के लिए ना चार देश